कि अजय को फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग आज इस वीडियो में हम मैक बुक प्रो 13 इंच जो है इसको अपग्रेड करेंगे और इसमें नार्मल 500 जीबी की साटा हार्ड ड्राइव है उसको हम सब्सक्राइब करेंगे और इसकी प्रफार्मस काफी बढ़ जाती है क्योंकि जो थोड़े ओर्ड माडल मैक बुक प्रो है इनकी जो प्रफार्मस है वो नार्मल कर्मेंशनल हार्ड डिस में उतनी नहीं होती है और यह लैपटाप काफी स्लू हो चुका है इसलिए अब इसमें एसे टी हार्ड ड्राइब लेंगे तो इससे इसकी स्पीर जो बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो यह वीडियो को एंड तक देखते रहेंगे तो कंप्लीट जो परसीजर है वो मैं इसमें बता हूँ आप इसको डिससेंबल करने के लिए बैक कवर कोड़ने के लिए जो स्कुरूज है थोड़े से साइड पे होते हैं बिल्कुल वर्टिकल नहीं होते हैं तोड़े साइड पे होते हैं और यह कवर को हम अराम से उता सकते हैं अब देखे यह जो हार्ड डिस है इसमें दो स्कुरू हैं जिन को नकालने से हार्डिस्ट को आप बाहर नकाल सकते हैं अब यह फिटिंग है इसको उतारें तो हार्डिस्ट को इसी साइड से ऊपर करेंगे तो यह बाहर आ जाएगे अब इसमें जो साटा केबल है उसको रिमूब करेंगे यह जो जैक है इसका हार्डिस्ट में लगा हुआ यह निकल गया तो यह अब हार्डिस्ट में बाहर आ चुके है अब जो एसेजडी हार्डिस्ट लगाएंगे यह वेस्टन डिजिटल की ब्लू सीरीज है जिसकी स्पीड काफी अच्छी है और क्वालिटी भी इसकी आपको पता ही है के वेस्टन डिजिटल जो है यह अच्छी क्वालिटी के प्रोड़क्ट सेंस के साइज जो है इसका वेट थोड़ा कम होता है थिकनेस भी कम होती है लेकर जो वेट है साइज है वह सेम ही होता है और यह साटा है कि यह देखें कि 500 जीबी अब यह इसमें एक सेफटी पेपर दिया गया इसे उता रहे हैं अब इसके जो हर्डिस्क के चार स्क्रूज है वो रिमूव करके इसी एसेज़डी में लगा देंगे तो यह वहां पर बैठ जाएगी उसके अंदर वो टाइट हो जाएगा अब आएग्सागुनल इसकूर डाइवर से उपन होगे स्टार है जो हता है उससे उपन होते है नार्मल इसकूर डाइवर नहीं लगता है इसके इसको चारों जो स्कूरूज है यह इसी हार्डिस को लोगते हैं इनका साइज सेम होता है जो हार्डिस में लगते हैं वो भी इसी में एसेज़डी में भी सेम साइज कही लगते है तो अगर आपका कंप्यूटर यह मैक बुक हो या कोई और लैप्टाप हो विंडोज हो अगर वह स्लो हो जाए या पुराने हो तो आप उन्हें स्पीड उनकी ज्यादा करना चाहते हैं तो इसके लिए एक तो यह है कि रहम उसकी इंक्रीज होनी चाहिए लेकर अगर फॉर जी बी तक रहम है तो वो सफिशन्ट होती है किसी भी अपरेटिंग सिस्टम के लिए उसके बाद पर हार्डिस होती है क्योंकि जो कर्वेंशनल हार्डिस है उसमें कुछ टाइम के परफॉर्मस जो है तकरीबन डबल परफॉर्मस हो जाती है लैप्टॉप की या डेक्स्टाप की भी तो यह केबल लग चुकी है अब इसी तरह इस तरह वो हार्डिस पहले वाली लगी थी उसी तरह इसको अंदर बिठा देंगे और यह दो स्क्रूज है इनको टाइट कर देंगे इसके लिए यह नार्मल स्क्रूडवल है प्लस का जी फ्रेंट तो यह हार्डिस हमारी लग चुकी है अब बैक कवर लगेंगे अब अब और आप जूंके इसमें यह नहीं है तो या तो इसके लिए जो डिस्क यूटिलिटी होती है वह आपके पास होनी चाहिए और उस भी होना चाहिए बूटेबल वैस होना चाहिए और अगर वह नहीं है तो फिर इंटरनेट के जरिए हम इसे डॉनलोड कर सकते हैं इसके लिए आपके पास वाइ-फाई होना चाहिए या केबल वला इंटरनेट जो है इथरनेट वो होना चाहिए तो वो लगाने के बाद में इसमें कमांड आप्शन और और को एक साथ प्रेस करेंगे और साथ में पावर कौन करेंगे तो यह उस रेकवरी मोड में आप्शन और को प्रेस करेंगे और कुछ देर के बाद जब डाउनलोड हो जाएगा तो उसके बाद फिर बाकी प्रसीडिंग करके हम इसमें निया ओएस इंस्टाल कर सकते हैं तो जब इसे आन करेंगे यह आफ है अभी तो इसको जो आप्शन और कमांड को प्रेस करेंगे और उसके साथ ही जो आर की है उसको प्रेस करेंगे इसकी belong तो फासीलिंग करने चारजैंग से पहले हमें चार्जर लगा लेंके क्विसमें टाइम ज़्यादा लगता है तो इसको पावर आन कर लेना चाहिए और में किनको फासरीट्ट tu रही जो कमांड और ऑप्शन की है इनको प्रेस करेंगे दोनों को एक साती में और प्लस आर की प्रेस करना है पावर अन करते ही एक साथ में इनको प्रेस रखेंगे तो थोड़ी देर में इसका जो आपशन है रेकवरी की वह आ जाएगी और उसमें पिर आप इंटरनेट के अगर इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो वाइफाइब की आप्शन पूचेगा जैसे यह देखिए तो इसमें जो वाइफाइब जितने भी कनेक्शन हैं वह हमेरे सामने हैं जो मैं यूज करता हूं उसको लगाकर उसका पास्वर्ट सब्सक्राइब करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे जिससे पर ओएस डानलोड होना शुरू हो जाएगा तो उसमें तुछा टाम लगता है जो कि हमारे इंटरनेट कनेक्शन हम पर डिप्रेंट करेगा तो वीवल यह थे थे थाज की वीडियो वीडियो अगर अच्छी जल्दी में ते हैं किसी और वीडियो के साथ अलाहाफेज